हेलो बच्चों, आज मैं आपके लिए क्लास टैन्थ की, हिंदी की वर्क्षीट नमबर 14 लेकर आई हूँ, बच्चों ये आपकी 6 तरीकी वर्क्षीट है, 6 अगस्त की, इस वर्क्षीट में आपको ये पध्यांश दिया हुआ है, जिसको पढ़कर की आपने प्रशनों के उत पित कर चुका है, वह अपने मस्तक गीत तथा रक्त का एक कण भी अपने देश की धरती के लिए अरपित कर देना चाहता है, उसके मन में उठते वी कल्पनाए तथा प्रशन तथा संपून आयू, उम्र भी मात्रभूमी के लिए अरपित करना चाहता है, कवी थाल में क्या रखकर मात्र भूमी को भेट देना चाहता है तथा क्यों आंसर है कवी थाल में रखकर मस्तक मात्र भूमी को समयपित करना चाहता है क्योंकि कवी मात्र भूमी के रेन से दबा हुआ है इस रेन को चुकाना चाहता है प्रिश्च नमबर तीन है कवी मात्र भूमी से क्या परात कर रहा है कि जब वे अपने मस्तक को थाल में सजा कर लेकर आए तो उसके इस समरपण को स्विकार कर ले प्रशन नमबर चार है प्रस्तुत कविता में प्रस्तुत रस तथा उसका स्थाई भाव लिखिए अंजर है प्रस्तुत कविता में वी रस का प्रियोग किया गया है जि कभी मातर भूमी को कुछ और देना चाहता है इसकी कलपना करके एक अनुचेद लिखिए तो अंसर है कभीता में कभी मातर भूमी को अपना सारा जीवन ने चावर कर देना चाहता है कभी के अनुसार हमें तनमंधन और जीवन से अपने देश की सेवा भाने चाहिए हमें मातरभूमी के प्रती सच्चे मन से शरदा से वक्ती से वक्ती रखने चाहिए मातरभूमी पर हमें मातरभूमी पर हमने जनम लिया है इस पर खेल कर हम बड़े हुए हैं और यही हमारे प्यारे देश की धर्ती है इसी धर्ती पर हमारे पूर्वज हुए और इसी पर हमारा भविश्य टिका हुआ है इसलिए हम इसके रेंड से मुक्त नहीं हो सकते प्रशन नम्बर साथ है कठिन शब्दों का अर्थ पता करके लिखिए समर्पित का अर्थ होता है बच्चों भेट किया हुआ अकिंचन का होता है बहुत गरीब रेन का होता है कर्ज आशीश का होता है आशिरवाद शीश का होता है सिर और घनेरी का होता है बहुत घनी प्रशन नमर आठ है निम लिखे शब्दों के विलॉम शब्द लिखे आंसर है निवेधन का आवेधन नमबर एक है निवेधन का आदेश समरपण का विरोध आशीश का विशाब दया का निरतेता और धर्ती का गगन तो यह थी पुच्छो आज की वरक्षीट अगर आपको मेरा वीडियो चला गए तो प्लीज मेरे जैनल को लाइक करना सब्सक्राइब करना थैंक यू वेरी माच